जय हिंद दोस्तों, मैं शंभू नाइमा आपका हमारे चैनल Horti Mantra में स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए हैं MCQ सीरीज में Gujarat PSC horticulture officer class two का प्रीवियस ईयर पेपर, जिसका आज हम पार्ट टू के ऊपर हम चर्चा करेंगे। साथियों, देखा जाता है कि कई एग्जामों में एक स्टेट से दूसरे स्टेट में क्वेश्चन पुराने पेपरों से रिपीट होते हैं, तो उसको दृष्टिगत रखते हुए ये क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे जो पार्ट टू है गुजरात पीएससी का Horticulture पेपर का, उसका पार्ट टू। तो उसमें प्रश्न है, the famous Lloyd botanical garden is situated at. जो फेमस लॉयड बॉटनिकल गार्डन है वो कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है कोयम्बटूर, ऑप्शन बी है हैदराबाद, ऑप्शन सी है लखनऊ या ऑप्शन डी है दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल। तो जो लॉयड बॉटनिकल गार्डन स्थित है वो है दार्जिलिंग में स्थित है। अगला प्रश्न आता है, which of the following is a symmetrical type of garden. इनमें से कौन सा सिमेट्रिकल टाइप ऑफ गार्डन है या कह सकते हैं कि फॉर्मल गार्डन है। ए ऑप्शन है चाइनीज गार्डन, बी ऑप्शन है अमेरिकन गार्डन, सी ऑप्शन है इंग्लिश गार्डन या डी ऑप्शन है जापानीज गार्डन। तो जो अमेरिकन गार्डन है वो फॉर्मल टाइप का गार्डन या सिमेट्रिकल गार्डन है। अगला प्रश्न आता है, Tsukiyama garden is a feature of. Tsukiyama garden किस गार्डन का फीचर है? ऑप्शन ए है जापानीज गार्डन, ऑप्शन बी है फ्रेंच गार्डन, ऑप्शन सी है इटालियन गार्डन या ऑप्शन डी है अमेरिकन गार्डन। तो जो सुकियामा गार्डन है वो एक जापानीज वर्ड है, वर्ड है, तो ये एक जापानीज गार्डन का फीचर है। अगला क्वेश्चन आता है, why a must a landscaper known both the common name and botanical name of plant. किसी भी लैंडस्केपर को किसी भी प्लांट का कॉमन नेम और बॉटनिकल नेम जानना क्यों आवश्यक है? ऑप्शन ए है client are impressed by the use of botanical name, option B है some common names are localized and only the botanical name is reliable, option C है some plant have only common names और ऑप्शन डी है क्लाइंट रिकॉग्नाइज्ड ओनली बॉटनिकल नेम। तो इसका जो आंसर है वो है बी, सम कॉमन नेम और are localized the only botanical name reliable. क्योंकि कुछ स्पेसीज या कुछ प्लांट होते हैं लैंडस्केपिंग के जिनके जो लोकल नेम है वो अलग अलग नाम से जो लोग जानते हैं, जबकि जो उसका बॉटनिकल नेम है उसी को अपन रिलेबल या सही मान सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, in what landscape role do soft do soft loose shrubs function best. किसी भी लैंडस्केप को सॉफ्ट बनाने के लिए जो लूज श्रब है वो किस प्रकार से काम करेगी? एज एसेंट और specimen plant, as a softener of harsh building line, at the in curve of corner planting और एज अ वाइन ब्रेक। जो लूज श्रब है वो किस काम में आती है? तो वो काम आती है as a softener on of harsh building line. ये हार्श बिल्डिंग लाइन को सॉफ्ट बनाने का काम करती है। अगला प्रश्न आता है which of the following are reason to use a mulch around newly planted shrub. जो नई प्लांट श्रब्स लगाई गई है उसके आसपास मल्चिंग यूज करने का क्या उद्देश्य हो सकता है? ऑप्शन ए है it hold moisture in soil, यह सॉइल में मॉइस्चर को होल्ड करके रखेगी। It reduce weed growth, जो मल्च है मल्च है वो वीड ग्रोथ को रिड्यूस करती है। और option C it reduce soil freezing and thawing, और ये सॉइल फ्रीजिंग को भी कम करती है। या ऑल ऑफ दिस। तो जो मल्चिंग के काम है ये मल्चिंग के सारे काम है, मल्चिंग इन सभी काम को करती है। इसलिए जो नेवली श्रब्स लगाई जाती है, नेवली प्लांट श्रब, तो उसके आसपास मल्चिंग करना चाहिए। अगला प्रश्न है what the formula use to design and construct outdoor steps in a landscape to maintain the most natural stride pattern if possible. Stride pattern possible है किसमें? स्टेप्स, स्टेप आउटडोर स्टेप मतलब जो बाहर से हम सीढ़ियाँ बनाते हैं उसमें कौन सा फार्मूला यूज सबसे अच्छा होगा? इसमें टी का मतलब होता है ट्रेट, जो ट्री का मतलब होता है ट्रेट, टी का मतलब होता है ट्रेट, और जो आर का मतलब होता है राइज। जो हमारे ये वाला हिस्सा है ये है राइज, और जो ये वाला हिस्सा है इसको ट्रेड बोला जाता है, इसको ट्रेड बोला जाता है। और जो ये वाला हिस्सा है सीढ़ियों का उसको राइज बोला जाता है। तो जो जो राइज है वो हमेशा जो ट्रेड है उससे दोगुना होना चाहिए, और इन दोनों का जो योग होना चाहिए वो 26 इंच होना चाहिए। तो जो फॉर्मूला है वो टी प्लस टू आर बराबर ट्वेंटी सिक्स इंच होता है। अगला प्रश्न आता है the privacy of two landscape which are side by side and the same level requires enclosure at the height of. दो जगह जो डबल दो लैंडस्केपिंग है तो उनके बीच में कितने हाइट का इनक्लोजर रिक्वायरमेंट होना चाहिए? ऑप्शन ए है चार फीट, ऑप्शन बी है पाँच फीट, ऑप्शन सी है छः फीट या ऑप्शन सी है सात फीट। तो उनके बीच जो इनक्लोजर को दोनों को सेपरेट करने के लिए जो बीच में जो भी झाड़ी या बॉर्डर लगाई जाती है उसकी हाइट कम से कम छः फीट होना चाहिए। अगला प्रश्न आता है stone lintels are important features of which garden. इनमें से किस गार्डन में स्टोन फीचर या स्टोन का उपयोग किया जाता है? तो जो स्टोन है वो किस गार्डन का इम्पोर्टेंट फीचर है? तो ऑप्शन ए है मुगल गार्डन, ऑप्शन बी है पर्शियन गार्डन, ऑप्शन सी है इंग्लिश गार्डन या ऑप्शन डी है जापानीज गार्डन। तो जो स्टोन, वाटर और प्लांट जो है वो जापानीज गार्डन का एक प्रमुख फीचर है। स्टोन, वाटर और प्लांट ये तीनों जापानीज गार्डन के मेन फीचर होते हैं। अगला प्रश्न आता है, is the conservation of water through creative landscaping. तो ये जेरिस्केपिंग की डेफिनेशन है। Xeriscaping is conservation of water through creative landscaping. इसका जो आंसर है वो है जेरिस्केपिंग। अगला प्रश्न आता है, in which city the first website started in India for occasion flower. इनमें से किस सिटी में फ्लावर के ओकेशन के लिए एक वेबसाइट स्टार्ट की गई? ऑप्शन ए है हैदराबाद, ऑप्शन बी है कोयम्बटूर और ऑप्शन सी है बेंगलोर, ऑप्शन डी है पुणे। तो जो बेंगलोर है, जो बेंगलोर है वहाँ फर्स्ट वेबसाइट स्टार्ट की गई है फ्लावर ओकेशन के लिए। अगला प्रश्न आता है, international bougainvillea registration centre is at. जो इंटरनेशनल बोगनविलिया का रजिस्टर सेंटर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है NBRI Lucknow, option B है IHBT Palampur, option C है IRA न्यू दिल्ली और ऑप्शन डी है IIHR बेंगलोर। तो जो बोगनविलिया रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी इंटरनेशनल वो है आई आई आर आई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न आता है, Bharat Bharat Sundari is famous cultivar of developed by IIHR। जो भारत सुंदरी है वो किसकी वेराइटी है? ऑप्शन ए है रोज, ऑप्शन बी है हिबिस्कस, ऑप्शन सी ग्लेडियोलस या ऑप्शन डी बोगनविलिया। तो जो भारत सुंदरी है वो हिबिस्कस की फेमस वेराइटी है जो IIHR बेंगलोर के द्वारा डेवलप की गई है। अगला प्रश्न आता है, Rajat Rekha is mutant variety of या म्यूटेंट कल्टीवर। रजत रेखा किसकी म्यूटेंट कल्टीवर है? ऑप्शन ए है ट्यूबरोस, ऑप्शन बी है rose, option C chrysanthemum, option D है ग्लेडियोलस। जो तो जो रजत रेखा और स्वर्ण रेखा है ये ट्यूबरोस की वेराइटियां हैं। Thema is important cultivar cultivar of. Thema किसकी इंपॉर्टेंट वेराइटी? ऑप्शन ए है हिबिस्कस, ऑप्शन बी है ट्यूबरोस, ऑप्शन सी है जैस्मिन या ऑप्शन डी है बोगनविलिया। तो जो थीमा है ये इंपॉर्टेंट कल्टीवर है किसका? बोगनविलिया का। Which of the cultivar of jasmine auriculatum, इनमें से कौन सा जैस्मिन एरिकुलेटम का की वेराइटी नहीं है? ऑप्शन ए है लॉन्ग पॉइंट, ऑप्शन बी है मोतिया, ऑप्शन सी है लार्ज राउंड और ऑप्शन डी है परिमुलाई। तो जो इनमें से जो कौन सी वेराइटी है ये जो जैस्मिन की नहीं है, तो जो मोतिया है ये जैस्मिन की वेराइटी नहीं है। अगला प्रश्न आता है, genetic male sterility is very common in. इनमें से किसमें genetic male sterility very common है या आसानी से मिलती है? ऑप्शन है गैलार्डिया, ऑप्शन बी है।
डहेलिया, ऑप्शन सी है चाइना एस्टर, या ऑप्शन डी है मैरीगोल्ड, या ऑप्शन डी है मैरीगोल्ड। तो सबसे ज़्यादा जेनेटिक मेल जो मेल स्टेरिलिटी है वो कॉमनली पाई जाती है किसमें? मैरीगोल्ड में पाई जाती है। अगला प्रश्न आता है sleepiness is associate with of flower. जो स्लीपीनेस डिसऑर्डर है वो किसमें पाया जाता है? ऑप्शन ए है कार्नेशन, ऑप्शन बी है ट्यूलिप, ऑप्शन सी है ग्लेडियोलस और ऑप्शन डी है क्राइसेंथेमम। तो जो स्लीपीनेस है ये कार्नेशन का डिसऑर्डर है और कैलिक्स स्प्लिटिंग भी कार्नेशन का डिसऑर्डर। जो स्लीपीनेस है ये किसके कारण से होता है? तो स्लीपीनेस, स्लीपीनेस क्या होता है कि जो पेटल्स हैं वो ओपन नहीं हो पाते हैं और वो कप शेप में बंद ही रहते हैं, वो ओपन नहीं हो पाते, तो उसको स्लीपीनेस या स्लीपीनेस कहा जाता है। और ये होता है इथिलीन के कारण। जो इथिलीन गैस है अगर इसको कट फ्लावर को कार्नेशन कट, कट फ्लावर को वेजिटेबल और फ्रूट के साथ स्टोर करके रखा जाता है तो फ्रूट और वेजिटेबल में से जो इथिलीन निकलती है उसके कारण कार्नेशन में स्लीपीनेस आ जाती है और जो पेटल्स है वो ओपन नहीं हो पाते हैं। तो इसके लिए इसको फ्रूट एंड वेजिटेबल्स के साथ स्टोर नहीं करना चाहिए। अगला प्रश्न आता है which city is regard as a foliage capital of world. इनमें से कौन सी सिटी को फोलिएज कैपिटल ऑफ वर्ल्ड कहा जाता है? ऑप्शन ए है टोक्यो, ऑप्शन बी है सिडनी, ऑप्शन सी है फ्लोरिडा और ऑप्शन डी है वाशिंगटन। तो जो फ्लोरिडा है उसको foliage, foliage capital of world कहा जाता है। अगला प्रश्न आता है which of the following is not use making gajra. इनमें से किसका उपयोग गजरा मेकिंग के लिए नहीं, गजरा बनाने के लिए इनमें से किसका उपयोग नहीं किया जाता? ऑप्शन ए है मैरीगोल्ड, ऑप्शन बी है कोसेंड्रा, ऑप्शन सी है मिचेलिया और ऑप्शन डी है बार्लेरिया। तो इनमें से जो मैरीगोल्ड है उसका उपयोग गजरा मेकिंग के लिए, गजरा बनाने के लिए नहीं किया जाता। गजरा जो बालों में लगाया जाता है उसको गजरा कहा जाता है, तो उसको बनाने के लिए मिचेलिया, क्रोसेंड्रा इनका उपयोग किया जाता है, जबकि मैरीगोल्ड का उपयोग नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न आता है any material which remove moisture without reaction with known as. इनमें से कौन सा है जो, अ, रिएक्शन के बिना ही मॉइस्चर को निकाल देगा? तो ऑप्शन ए है डिहाइड्रेट, ऑप्शन बी है डिसेंट, ऑप्शन सी एब्जॉर्बेंट और ऑप्शन डी ड्रायर। तो जो डिसेंट है, जो शोषक है, जिसमें जैसे कि जो सिलिका जेल है, इस प्रकार के जो केमिकल है उनका उपयोग किया जाता है जो बिना रिएक्शन के ही जो मॉइस्चर है उसको रिमूव कर देते हैं। अगला प्रश्न आता है coal and bark are important constituent to potting media for growing. इनमें से कोल और जो मतलब कोयला और जो ईंट के टुकड़े हैं उसका उपयोग किसके पोटिंग मीडिया के रूप में किया जाता है? ऑप्शन ए है ब्रायोफाइलम, ऑप्शन बी है रोज, ऑप्शन सी ट्यूलिप और ऑप्शन डी है ऑर्किड। तो जो इसका जो आंसर है ऑर्किड है। ऑर्किड में पोटिंग मिक्सचर के लिए कोल और बार्क का उपयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न आता है which of the following is highly sensitive to chilling injury. इनमें से कौन सी क्रॉप ऐसी है जो चिलिंग इंजरी के प्रति हाईली सेंसिटिव है? ऑप्शन ए है एंथेरियम, ऑप्शन बी है कार्नेशन, ऑप्शन बी है फ्रेशेरिया, ऑप्शन डी है ट्यूलिप। तो जो सबसे ज़्यादा चिलिंग इंजरी के प्रति अगर सेंसिटिव क्रॉप है तो वो है एंथेरियम। एंथेरियम में सबसे ज़्यादा चिलिंग इंजरी या सबसे जल्दी उसमें चिलिंग इंजरी आ जाती है। अगला प्रश्न आता है variety of Spong gourd is recommended by IARI. Spong gourd की कौन सी वैरायटी को आईएआरआई के द्वारा रिकमेंड किया गया? ऑप्शन ए है पूसा नसदार, ऑप्शन बी है पूसा चिकनी, ऑप्शन सी है यार्ड लॉन्ग और ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस. तो जो पूसा चिकनी है वो स्पोंग गार्ड की वैरायटी है जिसे आईएआरआई के द्वारा रिकमेंड किया गया है। फिर अगला प्रश्न आता है virus disease of chilli spread by, जो मिर्ची की जो वायरल डिसीज होती है वो किसके द्वारा फैलाई जाती है? ऑप्शन ए है थ्रिप्स, ऑप्शन बी है aphid, option C white fly या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस. तो जो एफिड है उसके द्वारा चिली की वायरल डिसीज को स्प्रेड किया जाता है या फैलाया जाता है। अगला प्रश्न आता है Kufri Chandramukhi is variety of potato. जो कुफरी चंद्रमुखी वेराइटी है पोटैटो की वो किस प्रकार की वेराइटी है? ऑप्शन ए है early maturing type, option B late maturing type, option C है मिड सीजन वेराइटी या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस. तो जो कुफरी चंद्रमुखी है ये आलू की अर्ली या अगेती किस्म है। अगला प्रश्न आता है radish yellow disease of radish caused by. Radish की जो येलो डिसीज होती है वो किसके द्वारा होती है? ऑप्शन ए फंगस, ऑप्शन बी है बैक्टीरिया, ऑप्शन सी है वायरस या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस. तो जो रेडिश की येलो डिसीज है उसको फ्यूजेरम विल्ट के नाम से भी जाना जाता है या विल्ट के नाम से भी जाता है, जो होती है फ्यूजेरम ऑक्सीस्पोरम फंगस के कारण। ये फ्यूजेरम ऑक्सीस्पोरम फंगस के कारण होती है जिसको फ्यूजेरम विल्ट भी कहा जाता है। येलो डिसीज को फ्यूजेरम विल्ट भी कहा जाता है। अगला प्रश्न आता है the chromosome number the chromosome number two N of carrot, carrot का क्रोमोसोम नंबर कितना होता है? ऑप्शन ए है सोलह, ऑप्शन बी है अट्ठारह, ऑप्शन सी है चौबीस या ऑप्शन डी है अट्ठाईस। तो जो कैरेट का क्रोमोसोम नंबर होता है वो होता है अट्ठारह। अगला प्रश्न आता है the most common adopted breeding method for turnip improvement. जो टर्निप है उसके इम्प्रूवमेंट के लिए कौन सी मेथड का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है हाइब्रिडाइजेशन, ऑप्शन बी है मास सिलेक्शन, ऑप्शन सी हेट्रोसिस ब्रीडिंग या ऑप्शन डी है म्यूटेशन। तो जो बेस्ट एडॉप्टेड मेथड है वो है मास सिलेक्शन। इसमें सबसे ज़्यादा मास सिलेक्शन का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न आता है spinach crop give an average yield of above quintal per hectare. Spinach की कितनी जो उपज है वो किसके किसके बराबर या कितने क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक प्राप्त हो जाती है? तो जो स्पिनच की जो उपज है वो कितने क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक प्राप्त हो जाती है? ऑप्शन है तीस से चालीस क्विंटल, ऑप्शन बी है पचास से साठ क्विंटल पर हेक्टेयर, ऑप्शन सी सत्तर से अस्सी क्विंटल पर हेक्टेयर या ऑप्शन डी है नब्बे से सौ क्विंटल पर हेक्टेयर। तो जो स्पिनच की जो यील्ड है वो पचास से साठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक प्राप्त हो जाती है। अगला प्रश्न आता है onion is highly ओनियन किस प्रकार, ओनियन में किस प्रकार का पोलिनेशन पाया जाता है? ऑप्शन ए है self pollinated crop, option B है cross pollinated crop, option C है often cross self pollinated crop या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस। तो जो ओनियन है वो हाईली क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप है। ओनियन क्या है? हाईली क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप है। अगला प्रश्न आता है, in India the leading state in area of garlic. India में सबसे ज़्यादा गार्लिक किस स्टेट में होता है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है उड़ीसा, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश और ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। जो इंडिया में सबसे ज़्यादा अगर गार्लिक का प्रोडक्शन होता है तो वो होता है मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न आता है, French bean variety container is tolerant to. जो फ्रेंच बीन की कंटेनर वेराइटी वो किसके प्रति टॉलरेंट है? ऑप्शन ए है बैक्टीरियल ब्लाइट, ऑप्शन बी है पाउडरी मिल्ड्यू, ऑप्शन सी एंथ्रेक्नोज या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस। तो ये पाउडरी मिल्ड्यू के प्रति टॉलरेंट होती है। जो कंटेनर वेराइटी है फ्रेंच बीन की ये पाउडरी मिल्ड्यू के प्रति टॉलरेंट होती है। अगली, अगला प्रश्न है, Dolichos bean is sown in the month of. जो डोलिकस बीन है उसको कौन से महीने में लगाया था? ऑप्शन है जनवरी टू फरवरी, ऑप्शन बी है मई जून, ऑप्शन सी है अगस्त टू जुलाई और ऑप्शन जो डी है सितंबर टू अक्टूबर। तो जो इसको जो लगाने का समय है वो है जुलाई से अगस्त। डोलिकस बीन को जुलाई से अगस्त के मंथ में लगाया जाता है। In India maximum cultivation of pea in state. सबसे ज़्यादा पी या मटर का कल्टीवेशन इंडिया में कहाँ होता है? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश या ऑप्शन डी है उड़ीसा। तो जो सबसे ज़्यादा मटर लगाया जाता है या पी का कल्टीवेशन होता है वो होता है उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न आता है, first picking in okra from sowing can be done after day. Okra में फर्स्ट तुड़ाई या भिंडी की फर्स्ट तुड़ाई कब की जा सकती है? तो भिंडी की फर्स्ट तुड़ाई कब की जा सकती है, लगाने के कितने दिन बाद कर सकते हैं? ऑप्शन ए तीस से पैंतीस दिन, ऑप्शन बी है पैंतालीस से पचास दिन, ऑप्शन सी है साठ से पैंसठ दिन या ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस। तो भिंडी की जो फर्स्ट तुड़ाई है वो पैंतालीस से पचास दिन में की जा सकती है। अगला प्रश्न आता है, in North India early crop of colocasia is planted in. North India में कोलोकेशिया की अर्ली क्रॉप कब लगाई जाती है? ऑप्शन है मार्च अप्रैल, ऑप्शन बी है जून जुलाई, ऑप्शन सी है अगस्त टू सितंबर और ऑप्शन डी है जनवरी टू फरवरी। तो कोलोकेशिया की जो अर्ली क्रॉप है वो कब लगाई जाती है? वो लगाई जाती है मार्च से अप्रैल के दौरान। अगला प्रश्न आता है, elephant foot yam is originated in. जो एलिफेंट फुट याम है जिसको सूरन भी कहा जाता है उसका उत्पत्ति स्थान कहाँ है? ऑप्शन ए है इंडोनेशिया, ऑप्शन सी बी है चाइना, ऑप्शन सी है इंडिया या ऑप्शन डी है ब्राजील। तो जो एलिफेंट फुट याम है उसका जो उत्पत्ति स्थान है वो है इंडिया। वो कौन सा है? इंडिया। एलिफेंट फुट याम का जो ओरिजिन है वो इंडिया है। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।